नमस्कार और एक बार फिर से आपका स्वागत है अपने इस यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Computer G में। और अभी के लिए हम देख रहे हैं इसमें Python प्रोग्रामिंग के इंपॉर्टेंट practical से जुड़े हुए क्वेश्चन। उसी सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए देखने जा रहे हैं अपना आज का सवाल। तो आज का सवाल क्या कह रहा है देखते हैं। यहाँ पर देखिए, write a function that takes a string as a parameter and return a string with every successive repetitive character replaced by question mark. ये क्या चीज़ कह रहा है, सिंपल सी चीज़ कह रहा है, एक फंक्शन हमें बना के दो जो स्ट्रिंग को इनपुट ले सके पैरामीटर के तौर पे, मतलब उस फंक्शन में आप कोई स्ट्रिंग इनपुट कर सको। बस इतना ही नहीं, एक चीज़ और करना है आपको कि कोई भी ऐसा सक्सेसिव एलिमेंट मिले, सक्सेसिव एलिमेंट मिले मतलब कि जैसे आपने इनपुट किया स्कूल और इसमें देखिए ओ के बाद दोबारा ओ आ गया, मतलब जो आगे वाला एलिमेंट है वो अगर रिपीट हो रहा है तो रिपीटेड एलिमेंट को आपको बदल देना है और क्वेश्चन मार्क से उसे रिप्लेस कर देना है। इतनी सी चीज़ आपको करनी है। फिर से बताऊं, देखिए मान लीजिए आपने इनपुट किया बी डबल ए टी, ठीक है, बी डबल ए टी ये हमने इनपुट किया, तो ये फंक्शन क्या करेगा, जो दूसरा वाला ए है, ए के बाद जो दूसरा ए आ रहा है इसकी जगह पर क्वेश्चन मार्क लगा के हमें आउटपुट दे देगा। ये इस प्रोग्राम के द्वारा कहा जा रहा है। समझ में आया? ऐसा ये कर देगा कि कोई भी अल्फ़ाबेट के बाद वही अल्फ़ाबेट दोबारा आए तो उस दोबारा आने वाले अल्फ़ाबेट को रिप्लेस करेगा, किस चीज़ से, क्वेश्चन मार्क से रिप्लेस कर देगा। तो ये तो सवाल हम आसानी से समझ गए। अब बारी आती है मेन चीज़ की, वो है सॉल्यूशन। सवाल मैं इसलिए थोड़ा अच्छे से समझाता हूँ ताकि आप समझ जाएं, क्योंकि लॉजिक सारे सवाल समझने के बाद ही लग पाएंगे। चलिए देखिए, अगर सॉल्यूशन की बात करें तो क्या चीज़ यहाँ पर कही जा रही है, देखिए यहाँ से समझने की कोशिश करिए। यहाँ पर हम स्ट्रिंग इनपुट कर रहे हैं, ठीक है, इनपुट स्ट्रिंग, और यहाँ पर हमने स्ट्रिंग को अपने इनपुट कर दिया, कोई दिक्कत, ठीक है, इनपुट स्ट्रिंग में हमारी स्ट्रिंग इनपुट हो गई। अब रिजल्ट जैसे ही गए हम, हमने फंक्शन को कॉल किया है रिप्लेस रिपीटिव कैर्स, यहाँ पर इस फंक्शन को हमने कॉल किया है और इसमें यहाँ पर जो हमने वैल्यू इनपुट की थी उसको यहाँ पर पास किया है। क्या चीज़, मान लीजिए यहाँ पर हमने स्कूल इनपुट कर दिया, मैं एस सी करके दिखा रहा हूँ, एस सी मतलब स्कूल हो गया, स्कूल इनपुट किया है तो इस फंक्शन में क्या हमने पास किया, उसी एस सी को पास कर दिया। अब ये S C H double O L जो है स्कूल, वो उठ के जाएगा और यहाँ पे पहुँचेगा, इस जगह पर हमारा स्ट्रिंग की जगह पर हमारा S C H double O L पूरा पहुँचेगा। ये मैं पूरा S C H double O L मान के चल रहा हूँ यहाँ पर, ठीक है। और इस फंक्शन में इसके साथ जो भी चीज़ होनी है वो होगी। अब सर क्या यहाँ पर हो रहा है, तो यहाँ पर दो वेरिएबल है, एक मॉडिफाइड स्ट्रिंग और एक प्रीवियस कैरेक्टर, ठीक है, प्रीवियस कैरेक्टर और मॉडिफाइड स्ट्रिंग दो चीज़ हैं। और यहाँ पर फॉर लूप के अंदर चेक होगा कि क्या कैरेक्टर में जो वैल्यू है वो बराबर नहीं है प्रीवियस कैरेक्टर के, मतलब क्या चीज़, कि जो भी कैरेक्टर में वैल्यू है वो प्रीवियस कैरेक्टर के बराबर है या नहीं। अगर नहीं होगा तो ये आगे की तरफ बढ़ेगा, लेकिन अगर मैच कर गया तो क्या होगा, मैच कर गया तो उसको हम क्वेश्चन मार्क से रिपीट कर देंगे। समझ में आई बात? देखिए यहाँ पर क्या कह रहा है, if character is not equal, ये किस चीज़ की साइन है, is not equal to previous character, तो क्या करेगा, मॉडिफाइड स्ट्रिंग को एक आगे बढ़ा देगा। लेकिन अगर मैच कर दिया, एल्स अगर नॉट इक्वल नहीं है, मतलब इक्वल है, पिछला कैरेक्टर अगले कैरेक्टर के इक्वल है, तो उसको क्वेश्चन मार्क से रिप्लेस करके हम जो है प्रीवियस कैरेक्टर की जगह पर कैरेक्टर लेते आ रहे हैं और रिटर्न कर दे रहे हैं मॉडिफाइड स्ट्रिंग। अगर बराबर नहीं है तो कुछ नहीं बदलेगा, बराबर है तो क्वेश्चन मार्क से वो बदल जाएगा और यहाँ से ये उठ के मॉडिफाइड स्ट्रिंग यहाँ पर वापस आ जाएगी और रिजल्ट में ये स्टोर हो जाएगा। समझ में आई इतनी चीज़? और उसके बाद उसी चीज़ को हम प्रिंट करा देंगे मॉडिफाइड स्ट्रिंग को। इतना समझ में आ गया हो तो चलिए इसको रन करा कर देखते हैं। ना समझ में आया हो तो फिर से रिपीट करके देख लीजिए, वीडियो का यही फ़ायदा है कि आप बार बार इसको देख सकते हैं। ठीक है, चलिए इसको रिपीट करके देख लीजिएगा, आगे मत बढ़िएगा अगर समझ में ना आया हो। वैसे उम्मीद करते हैं समझ में आ ही गया होगा। तो यहाँ पर सेम प्रोग्राम को हमने कॉपी पेस्ट कर लिया, इसको थोड़ा सा हम बड़ा कर लेते हैं और यहाँ पर देखिए सारी चीज़ें सेम है, इसको बस हमको रन कराना है। और यहाँ पर जैसे रन कराया, ये कह रहा है कि स्ट्रिंग इनपुट करो, तो हमने वही string S C H double O L input कर दी यहाँ पर। और जैसे ही इंटर करेंगे दूसरा वाला वो देखिए क्वेश्चन मार्क में बदल गया है। कुछ और एग्जांपल ले लेते हैं। मान लीजिए हम computer G C O M P U double T कर दे रहे हैं, टी आर, तो ये दूसरा वाला जो हमने टी आर लिया है, दूसरा वाला टी लिया है, उसको रिप्लेस करके क्वेश्चन मार्क आ जाएगा। देख भी रहे होंगे आप ये चीज़, क्वेश्चन मार्क आ चुका है। तो ये हमारा प्रोग्राम था जो कहा जा रहा था। सबसे ज़रूरी यहाँ पर क्या चीज़ है, लोग क्वेश्चन ही नहीं समझ पाते हैं कि करना क्या है। यहाँ पर करना यही था कि कोई भी अगर अल्फ़ाबेट रिपीट हो तो उस रिपीटेड अल्फ़ाबेट की जगह पर क्वेश्चन मार्क लगा देना है। तो ये हमारा आज का प्रोग्राम था जिसको हमने समझने का प्रयास किया। बाकी आप जानते ही होंगे ये चैनल पूरी तरीके से फ्री एजुकेशन प्रोवाइड करता है। तो अगर आप हमारे इस चैनल को सपोर्ट करना चाहते हैं तो ये क्यू आर कोड और बैंक डिटेल्स आपको दिख रही होंगी, आप हमें सपोर्ट कर सकते हैं। ये पूरा चैनल आप ही लोग की मदद से चल रहा है, तो आप जो भी अमाउंट चाहें, यहाँ पर कोई बाउंडेशन नहीं है, आप हमारी मदद कर सकते हैं। बाकी चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब आप कर ही देते हैं। मिलते हैं किसी और लेक्चर में किसी और अच्छे सवाल के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।